और दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, हेम्बर की सेटिंग सीखना बहुत ज़रूरी है। अगर आपको सही तरीके से किसी भी गले में piping banana है तो उसके लिए हेम्बर की सेटिंग सीखना ज़रूरी है। कोई भी डायरेक्ट ये बता देता है बस मशीन में हेम्बर लगा लो, वन साइड हेम्बर लगा लो, आपकी सेटिंग सही हो जाएगी, piping अच्छी बन जाएगी, ये बिल्कुल गलत बात है। किसी भी सिलाई मशीन में आपको इस प्रकार से वन साइड हेम्बर को जब भी लगाएंगे सेटिंग करना ही पड़ेगी, ठीक है। इस बात का ध्यान रखेंगे और इस सेटिंग का वीडियो ज़रूर देखेंगे, तभी आप फिनिशिंग से गलों की डिज़ाइन और गलों में piping, चाक में piping, गले में piping बना पाएंगे। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपके अपने चैनल Parag Tailors पर। देखिए दोस्तों, आज मैं आपको एक चीज़ बताने वाला हूँ। वन साइड हेम्बर को लगाने के बाद भी जब हम ये डोरी को कपड़े में बैठाते हैं ना, तो आपने देखा होगा कई बार ऐसे सल आ जाते हैं उसके अंदर बारीक बारीक, ठीक है। और कई बार ये होता है कि डोरी लूज बनती है, एकदम फिटिंग में डोरी नहीं बनती जैसे हम लोग बनाकर आपको बताते हैं, ठीक है। ये मुझे कई बार कमेंट बॉक्स पर लिखा गया है कि हम Dori piping जब भी बनाते हैं, हमारी Dori piping में जैसे मुझे फिनिशिंग चाहिए ना वैसे नहीं आती। जैसे मैंने बताया आपको कि बिल्कुल यहाँ से सिलाई चलना चाहिए, ठीक है। लेकिन जब हम हेम्बर को लगाते हैं मशीन के अंदर तो क्या-क्या प्रॉब्लम का आप लोगों को सामना करना पड़ता है, उन प्रॉब्लमों को आज हम ख़त्म करने वाले हैं। और आपको मैं बताऊंगा कि वन साइड हेम्बर लगाने के बाद डोरी फिनिशिंग से किस प्रकार से बनेगी, ठीक। और एक बात का ध्यान रखना, मैं जो जो सेटिंग करना आपको मशीन के अंदर बताने वाला हूं, उन सेटिंगों को आप अगर बरोबर ध्यान से आज देख लेंगे तो आपको कभी भी इस तरह से प्रॉब्लम नहीं आएगी कि आपकी डोरी बिल्कुल फिक्स नहीं बन रही। मैं आपको तीनों चारों तरीके दिखाऊंगा जिससे आपको डोरी एकदम फिनिशिंग से बनाना आ जाएगी। तो मशीन में क्या-क्या परिवर्तन करता हूँ, वीडियो को अंत तक देखना और इन हेम्बरों की सेटिंग कैसे करते हैं ये भी देखना। क्योंकि दोस्तों देखिए, मैं रोज़ आपको बताता हूँ कि Dori piping banana है, फिनिशिंग से बनाना है, लेकिन जब तक आपको इसकी सेटिंग नहीं मालूम होगी आप कभी भी इसको फिनिशिंग से नहीं बना सकते, ठीक है। तो मैं आपको सेटिंग बताता हूँ। सबसे पहले क्या करना है हमको, चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले इस हेम्बर को हम खोल लेंगे, ठीक है। अब ये हेम्बर खोल लिया हमने और ये हमारा जो दोनों साइड का हेम्बर है ना, जिसको हम सिलाई के अंदर यूज़ करते हैं, इसको निकाल लेना है और रख देना है एक साइड, ठीक है। अब देखिए मैं बताता हूँ करना क्या है आगे। ये जो प्लेट रहती है ना सामने वाली मशीन की, और ये जो सेटिंग मैं बता रहा हूँ ये किसी भी तरह की सिलाई मशीन में आपको उपयोग आने वाली है, चाहे आप जुग्गी मशीन चला रहे हो, चाहे अम्ब्रेला या फिर अपनी सादी वाली मशीन चला रहे हो, तो भी इस ट्रिक को आप आजमाइए, आपका काम बिल्कुल आसान हो जाएगा।
आप देखिए ये जो राड दिख रही है ना, ये है हमारी हेम्बर वाली राड, जो हेम्बर मैंने आपको अभी खोल के बताया ना, ये वाली, ठीक है। इस राड को क्या करते हैं, यहाँ पर देखिए एक बोल्ट आता है ये इस जगह पर। मैं आपको यहाँ से खोलकर ही बता देता हूँ कि किस नट को अपने को क्या करना है। आपको भी इस मशीन की सेटिंग को इस प्रकार से करना होगी। और देखिए इस नट को हमको खोलना है। ये नट कौन सा है, राड वाला है। इसको जब हम ऐसे खोलेंगे तो हमारे पास जो छोटे पेचकस होते हैं ना, इनसे ये खुलने वाला नहीं है। तो हमको क्या करना है, इसको खोलना भी नहीं है, इसको बस हल्का सा इतना लूज करना है। जैसे ये लगाए हमने यहाँ पर, यहाँ पर ये नट है, इसको ये पहले टाइट कर दिया है, फुल टाइट है ये, और इसे हल्का सा ऐसे लूज कर लिया है, ठीक है। अब कई बार क्या करते हैं, यहाँ पर राड में एक गड्ढा बना देते हैं, वो वेल्डिंग की दुकान पर जाके बनाना होता है, लेकिन हम वो वेल्डिंग वाला काम नहीं करते, ठीक है। हमने आज तक जितने भी मतलब मशीनें हैं हमारी, इसकी राड ऊपर नहीं खसकती है, ठीक है। इसको बस हल्का सा लूज करते हैं, जैसे मैंने आपको देखिए तीसरी बार बता देता हूँ, ये फुल टाइट है इतना, और इसको हल्का सा मतलब आधा सेंटीमीटर लूज करते हैं बस, ठीक है। ये लूज हो गया। अब इसको लूज करने के बाद हम क्या करेंगे, हमारी piping बनाने के लिए सबसे पहले हम लगाएंगे ये वन साइड का हेम्बर, ये है अंदर के तरफ का, ठीक है। तो इसको लगा लेता हूँ मैं यहाँ पर, ये देखिए। अब आगे आपको देखना ध्यान से है कि मैं इस हेम्बर की सेटिंग कैसे करूँगा, और हेम्बर सेटिंग करने के बाद हमारी रस्सी के बिल्कुल कितनी बाजू से सुई चलना चाहिए, और सुई अगर दूर चलेगी तो क्या होगा, सुई अगर ज़्यादा ऊपर चलेगी तो क्या होगा, सभी चीज़ आपको इस वीडियो में बताऊंगा मैं आज, ठीक है। ये देखिए, अब ये जो डोरी है ना हमारी, इसको हम इस पर बनाकर देखते हैं। देखिए ये मैंने डोरी निकाल ली है। अब सबसे पहले हम यहाँ रखेंगे ऐसे डोरी को, लगभग ऐसे एक हेम्बर मोड़ना है यहाँ पर, ये देखिए इतना, ये देखिए। अब मैं लगाता हूँ डोरी के ऊपर सिलाई, थोड़ा सा ऐसा निकालेंगे और यहाँ पर ये रख ली मैंने डोरी। ये देखिए, अब अगर मैं ऐसे ही सिलाई चला दूंगा ऐसी, ये हमारा लगा हुआ है हेम्बर, अब हम यहाँ पर ऐसे ही सिलाई चलाते हैं। ये देखिए, ये मैंने डोरी के ऊपर सिलाई चला दी है।
अब ये दिख रहा आपको, ये डोरी पर कितनी दूर सिलाई चल रही है, ये देखिए यहाँ पर। अगर हम इस डोरी को खींचेंगे तो ये बाहर आ जाएगी और यहाँ पर कैसे बन जाएंगे सल, ये देखिए इस प्रकार से डोरी में ऐसे सल आ जाते हैं। ये देखिए, अगर अब हम इसको बनाएंगे, गले पर लगाएंगे तो हमारी डोरी क्या हो जाएगी, बिल्कुल खाली खाली, मतलब इसको हम बोलते हैं एकदम पोची डोरी, है ना। तो इसको अगर लगा देंगे तो हमारे पूरे जो piping का फिनिशिंग है वो बिगड़ जाएगा, ठीक है ना। तो इस प्रकार से आपको डोरी को नहीं लगाना है। अब हम इसको लेंगे यहाँ से दूसरी वाली piping को। अब मैं बताता हूँ आपको कि इसको हम कैसे लगाते हैं। ये मैंने धागा ले लिया और यहाँ देखेंगे ऐसे ये रखा मैंने। अब हमको क्या करना है ये बात का ध्यान देंगे। ये रखा मैंने इस प्रकार से, ये देखिए यहाँ पर और यहाँ लगाया। फिर से हम डोरी को ऐसे लगाएंगे, ठीक है। ये लगा दी डोरी। अब देखिए हमें देखना ये है कि हमारी डोरी के कितने बाहर से सिलाई चल रही है। तो हम क्या करेंगे, इस हेम्बर में यहाँ पर देखिए ऐसे मैंने इस पेचकस को लगाया है, ठीक है। अब पेचकस को अगर हम बाहर खींचेंगे तो हेम्बर अंदर जाएगा और पेचकस को इधर अंदर धकाएंगे तो ये हेम्बर बाहर आएगा, ठीक है। और बिल्कुल इतना बढ़िया आराम से बाहर आ जाएगा। अभी देखिए मैं अंदर कर रहा हूँ इसको हल्का सा, इधर से बताता हूँ आपको लगे तो। ये देखिए ऐसे, ये मैंने हल्का सा इधर कर दिया है, ठीक है। तो अब हमारी piping की जो डोरी रहेगी ना, ये क्या हो गया, और दूर चली गई। किधर चले गई है ये देखिए, और दूर जा रही है। आपको ध्यान देना है कैसे जा रही है। मैंने इसको थोड़ा सा इधर धकाया, इधर धकाने के बाद देखिए, और जो भी नई मशीन पर सेटिंग करेगा उसका ऐसा होते रहेगा, ठीक है। ये देखिए और दूर हो गई, क्योंकि ये जो हेम्बर का गड्ढा है ना, जैसे मैंने बताया आपको, ये जो हेम्बर का गड्ढा रहता है ना, सुई तो यहाँ तक अंदर चल जाती है, लेकिन डोरी इसके इतने बाहर से चलती है। देखिए ये जो बीच में गड्ढा दिख रहा है ना, इसके बाहर से, और सुई अंदर, तो ये बीच का गैप रहता है ना, ये ज़्यादा चौड़ा हो जाता है। जैसे देखिए ये मैंने लगाई इस पर भी सिलाई। अब हमने उसको और दूर कर दिया, ये देखिए आ गई ना ये दूर। और अगर ये यहाँ पर फिनिशिंग से बिल्कुल लगेगी नहीं तो आपकी ये piping बिगड़ते चली जाएगी, ठीक है। ये दो हो गई, दोनों को आपने देख लिया। मैंने पहले इसको लगाकर देखा था, जैसे हमारे बड़े हेम्बर की सेटिंग थी उससे, तो वो क्या हुआ था, हल्की सी दूर चल रही थी। जब हमने इसको थोड़ा सा अंदर करा तो ये और दूर हो गई, लेकिन मशीन में कोई प्रॉब्लम नहीं आई, ये बिल्कुल ऐसी ही दिख रही। अब ऐसी piping को अगर आप लगाने जाएंगे अपने ब्लाउज़ के गले पर, सूट के गले पर, तो आपकी piping बिल्कुल बिगड़ने वाली है, ये कभी भी सही होने वाली नहीं है, ठीक है ना। तो आप देखेंगे तीसरी सेटिंग, जिसको मैं बोलता हूँ फाइनल सेटिंग, और ये सेटिंग हम हमेशा करते रहते हैं, ठीक है। इसके लिए भी हम क्या करेंगे, लगाएंगे एक सिलाई। ये देखिए यहाँ रखा मैंने, और यहाँ रखकर हम इस मशीन पर यहाँ रखेंगे, ठीक है। और ये जो टाका है ना पहला, इसको यहाँ डाल देंगे, ठीक है। अब देखते हैं ये जो हमारा टाका चलेगा ना, ये जो हेम्बर है ना हमारा, देखिए अब जो टाका चलेगा ना, ये हेम्बर है ना हमारा, इसके सुई बिल्कुल साइड में चलना चाहिए। अंदर चलेगी तो लूज हो जाएगी हमारी डोरी, और ज़्यादा बाहर चलेगी तो डोरी के ऊपर सुई चढ़ जाएगी, ठीक है। तो कैसे मैं करता हूँ इसको आप ज़रूर देखिएगा। मैं पहले एक टाका यहाँ पर लगा लिया, ठीक है। अब देखता हूँ इसकी सेटिंग कैसे करना है। ये लगाया मैंने अपने को यहाँ पर, ये देखिए ये ये मैंने बाहर कर दिया। बाहर करने के बाद देखिए ये जो टाका है ना, जो सुई दिख रही मेरी अंदर गई हुई है, ये सुई मैंने कहाँ रखा है, इसके बिल्कुल सीध में। ये जो हेम्बर है ना, इसके बिल्कुल सीध में, मतलब इस किनार पर। अभी थी हमारी सुई अंदर की किनार पर। तो देखिए अब जो मैंने बाहर की किनार पर सुई को रखा तो ये कहाँ चलेगी अब, बिल्कुल हमारी डोरी के बाजू से, ठीक है। ये देखिए ऐसे, और डोरी के बाजू से अब सुई चल रही है। और अगर अपने को बिल्कुल इसको फिनिशिंग में चाहिए तो हम क्या करेंगे, यहाँ रखेंगे ऐसे। ये देखिए ये रखा मैंने, थोड़ा सा कपड़ा जो है ना हमारा उरेब रहता है, इसको हल्का सा खींचेंगे ऐसे। और खींचने के बाद ये जो हाथ है ना, ये वाला हाथ देखिए, ये वाला जो इस तरफ चल रहा है, ये ऐसे सीधे नहीं चलाना है अपने को, थोड़ा सा ऐसे करना है तिरछा। और देखिए बिल्कुल कितनी फिनिशिंग में हमारी सिलाई लग जाएगी। अब देखिए ये बिल्कुल किनार से चल रही है डोरी के, आपको खुद को दिख रहा होगा, बिल्कुल किनार से चल रही है, ठीक है। अब इस डोरी को हम लगाएंगे तो ये फिनिशिंग से हमारी दिखने लग जाएगी, ठीक है। अगर हमको और लगता है कि ये फिर भी थोड़ी दूर चल रही है तो कोई बात नहीं, ये ऐसे लगाएंगे पेचकस और हल्का सा ऐसे खींच देंगे, हल्का सा बस खींचना है इसको, और ज़्यादा टाइट हमारी डोरी आने लग जाएगी। देखिए बिल्कुल और ज़्यादा टाइट, जैसे यहाँ पर हल्का सा तो आपको लूजपन लग रहा होगा थोड़ा सा, आपको दिख रहा है या नहीं मालूम नहीं, लेकिन हल्का सा लग रहा है मुझे कि ये फिर भी दूर चल रही है। तो मैंने इसको क्या किया, और बाहर तरफ कर दिया। किस तरफ, इस तरफ, बाहर की तरफ। तो ये थोड़ा सा और बाहर आ गया। अब देखिए, अब मैं देता हूँ इस पर सीधा कपड़ा।
कपड़ा किधर से देना है आपको मैंने बता दिया है, इस तरफ से, ठीक है, जिधर हमारा हेम्बर है उस तरफ। ये देखिए, अब देखिए ये बिल्कुल डोरी मेरी देखिए कहाँ चल रही है, बिल्कुल एकदम बिल्कुल डोरी के बाजू से। अब मैं इसको थोड़ा सा कपड़े के ऊपर लगा के दिखाता हूँ तीनों में, और तीनों में क्या आता है फ़र्क आप ज़रूर देखिएगा। ये देखिए, बिल्कुल मैंने यहाँ पर किनार से लगाया और यहाँ रखकर ऐसे सिलाई लगा दी। अगर हमारा हेम्बर बरोबर हो गया है मशीन का तो ये हमारी फिनिशिंग आ जाएगी। ये देखिए बिल्कुल फिनिशिंग से। और अगर हम इस कपड़े पर लगाएंगे तो कैसे लगेगी ज़रूर देखिए। इसको मैं लगाता हूँ, लेकिन किस स्टाइल में लगाऊंगा, जैसे मेरे बाहर तरफ था ना हेम्बर, ये तो मैंने फिक्स हेम्बर कर दिया था तो इस तरफ आ गया था। जो हमारा हेम्बर फिक्स पहले जैसा रहता है ना, वैसा मैं इसको कर लेता हूँ आपको बताने के लिए। ये देखिए ऐसे ये मैंने कर लिया है। अब जब इस पर सिलाई चलेगी तो हमारी सिलाई देखिए कभी भी इस किनार पर नहीं चलेगी। जैसे ये किनार पर चल रही है ना सिलाई, ये ऑटोमेटिक किनार पर चल गई। जब हम इसको ऐसे हेम्बर से लगाएंगे, ये देखिए आपको फ़र्क मालूम पड़ जाएगा, ये फिनिशिंग नहीं आ रही है। दूसरी बात, इस कपड़े के देखिए किनार पर सिलाई नहीं चल रही है और ये पट्टी दूर रह गई है। ये सिर्फ क्यों होता है, जब हम हेम्बर की सेटिंग नहीं जानते। हेम्बर की सेटिंग अगर जानते तो हम हेम्बर को बरोबर कर लेते और फिनिशिंग कैसी आती, जैसे ये आ रही है। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना यार, और चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब कर लेना। Thanks for watching.